गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स तो लास्ट क्लास में अपना अपना इंडियन कॉंट्रेक्ट एक 1872 के कुछ टोपिक्स आपने कंटीनू किये थे और कुछ क्युशन सोल कर रहे थे आप लोग आपको ध्यान होगा कि लास्ट क्लास में जितने भी टोपिक अभी तक आपने स्टेडी किये हैं तो उनके क्युशन को आपने लोग सोल कर रहे थे ठीक है न चले बटा एक क्युशन साइध बच गया था क्युशन नमबर नाइन तो हो गया था साइध लास्ट में कि mode of revocation का section कौन सा है तो आपने बताय था कि section इसका 6 है अब जो अपना next topic है Qशन No.10 आपके सामने है Qtion No.10 Ouptions बताना प्लीज Qtion No.10 में बेटा Good Morning first of all और अब Qtion No.10 आप लोग देखिए आपकी स्क्रीन पे है Qtion No.10 तो मैं क्यूस नंबर 10 को हाइलाइट भी कर देता हूँ और इसके अब आप आंसर बताओ क्यूस नंबर 10 के क्या आंसर है कि वोईडेबल कॉंट्रेक्ट इज वन अब इन चार में से कौन सा उप्शन है क्यूस नंबर 10 के उप्शन बताएं प्लीज मैं आपके रिप्लाई का वेट कर रहा हूँ आँखें खोलो गूड मॉर्निंग हो गई क्लास शुरू हो गई है बता आंसर देना स्टार्ट करो अभी सिरफ एक स्टूडेंट का आंसर आया है वोईडेबल कॉंट्रेक्ट चलो पहले आपको एक बार वोईडेबल कॉंट्रेक्ट का मिनिंग बता देता हूँ देखो वोईडेबल कॉंट्रेक्ट वो होता है जिसको एक पार्टी चाहे तो वोईड डिकलेर करवा सकती है कौनसी पार्टी जिसकी कंसंट फ्री नहीं है जिस पार्टी की consent free नहीं है वो पार्टी यदि चाहे तो उस contract को void declare करवा सकती है जब तक objection नहीं करेगी तब तक valid है यानि voidable contract हुआ है जो void declare हो सकता है void है नहीं अभी पर void declare हो सकता है by the court यदि वो पार्टी objection करे जिसकी consent free नहीं है तो वो contract void declare हो सकता है आप इन चार में से आपको option ढूणना है कि voidable contract is one which is lawful या which is invalid which is valid so long it is not avoided by the party entitled to do so और last में none of the above तो इसमें बेटा आपका option है अब आप लोग reply कम लोग कर रहे हैं प्लीज reply करें जल्दी जल्दी question number 10 में अब सही reply करने start के हैं मनेश बेटा D option नहीं होगा सिवानी B option बोल रहे है इन वैलिड नहीं होता voidable contract जब तक आप objection नहीं करोगे तब तक तो वैलिड है न तो सही answer होगा इसमें बिलकुल सही answer दिया आप लोगोंने बाद में ठीक करके और इसका सही answer है C option कि voidable contract वैलिड है कब तक so long it is not avoided by the party untitled to do so यहनि जब तक जो party इसको void declare करवा सकती है जब तक वो party इसको void declare नहीं करवाती तब तक तो वैलिड है वो party the objection कर देगी फिर court उसको void declare कर देगी तो वोइड बनेगा जब तक void declare नहीं होगा तब तक वैलिड है तो यह चोटा सा point आपको ध्यान रखना है यह कुछ questions थे और बेटा सारे questions वो हैं जो आपकी exam में पहली पुछे लिए ध्यान से steady करें और आज जो अपना next topic है section 11 basically आप लोग steady करेंगे और बेटा आज आपका topic है section 11 आपन यहां पर steady करें कि capacity of parties to contract capacity of parties to contract यानि competent parties आपको ध्यान होगा आपन बार बार एक चीज पढ़ते हैं कि कोई भी agreement contract तभी होगा जब contract की parties competent हों competent parties एक word आपके सामने आता है competent parties कि agreement करने वाली parties competent होनी चाहिए अब आप बोलोगे sir competent का meaning section 11 ने बताया है कि agreement की सभी party competent ही मानी जाती है कब तक competent मानी जाती है कि agreement करने वाली party competent ही मानी जाएंगी तो कब तक ये दिवो party major है competent party का मतलब है कि ये दिवो party major है यानि attain majority minor नहीं होनी चाहिए और आपको age का वो number याद है कि कौन सी age के बाद में minority नहीं रहती और कब major बन जाते हैं तो बिल्कूल सही है कि जो person 18 years complete कर लेता है 18 years अब वो यदि age का है तो उस person को अपन क्या बोलेंगे major और जिसकी age 18 years से कम होती है तो बोलते है minor तो attain majority तो attain majority का मतलब कितनी age हो 18 years plus या इस से ज्यादा कि एज हो गई तो attainment so person major है major person contract कर से minor person contract नहीं कर से दूल याद रखना कि कई questions मिलेंगे तो आपकी knowledge के लिए एक छोटी सी चीज और बता देए आप से कोई अभी पूछे कि बेटा minority कौन सी age तक रहती है और person major कब बनता है तो आप यही बोलोगे कि sir 18 years तक है और यह answer सही भी है एक ऐसी situation है जिसमें majority 21 year complete होने पर आती है एक ऐसी situation है जिसमें 21 year complete होगे ना आपकी तब आप major बनता है ऐसा कोई person ऐसा कोई person जिसके नेचुरल guardians नहीं रहें लगवान ना करें किसी बंदे के और parents की death हो गई और उसकी family में और कोई नहीं नहीं तो फिर court उसका guardian appoint करता है और उसकी majority 21 year complete होने पर होगे तो generally तो यही बोलते हैं है कि कोई भी person major तब बनता है जब वो 18 years complete करें लेकिन येदि किसी person पर एक act का नाम लिख रहा हूं वार्ड सेंड गार्जियन सेक्ट वार्ड सेंड गार्जियन सेक्ट अपलाई हो जाए और वार्ड सेंड गार्जियन सेक्ट तब अपलाई होता है जब जब नेचुरल गार्जियन नहीं रहते है जिन माबाप ने आपको जनम दिया है यही किसी person के वो parents नहीं रहे नेचुरल गार्जियन जब अवेलेबल नहीं होते तो फिर court को वहाँ पर लीगल गार्जियन अपॉइंट करना होता है और उस case में majority किस एज में आएगी 21 year तो वैसे basic rule तो यही आप सही बिलकुल समंझते हो और सही बोलते हो कि sir majority means 18 years plus age होने पर ही आती है लेकिन ये दिवार्ड सेंड गार्जियन सेक्ट के अंतरगत लीगल गार्जियन appointed है court के द्वारा तो फिर person major कब बनेगा 21 साल की age होने तो बहुत rare case में होता है तो ज्यादातर 99% cases में तो majority 18 years complete करने पर ही होता है यह चोटा सा point आपको ध्यान रखना है कि कौन-कौन से person competent है contract करने के लिए तो सबसे पहले तो जिस परसन की जिस परसन ने majority attend कर ली तो he is competent और second point है जो sound mind का हो बिल्कुल person of sound mind कैसा बंदा होना चाहिए जो कि sound mind का हो अब आप बताव sound mind का होने का क्या टेस्ट है पागल नहीं हो sound mind का नहीं हो lunatic नहीं हो not lunatic lunatic का मतलब भी यह होता है पागल तो क्या पता चले कि कोन परसन पागल है या कोन परसन sound mind का है क्या टेस्ट है sound mind का तो यह दे कोई भी परसन कोंट्रक्ट की terms condition समझने के competent है कोई परसन प्यास इतना दिमाग है कि वह contract के terms and condition को समझ सकता है अपने लिए अच्छा क्या है अपने लिए बूरा क्या है यह तई कर सकता है यानि जो bad और good में difference कर सकता है जो यह rational decision ले सकता है कि क्या मुझे contract करना चाहिए इस contract से मुझे क्या लोस होगा क्या profit होगा इतनी समझ यह दी किसी योगे नहीं है तो वो person sound mind का नहीं है पिर तो जो person sound mind के हैं सिरफ वो ही person contract कर से जिए unsound mind के person के साथ contract करोगे वोईड होगा minor के साथ contract करोगे तो भी वोईड होगा और unsound mind के person के साथ contract करोगे तो भी क्योंकि यह दोनों ही लोग competent नहीं और third point है कि ऐसा person जो कि not disqualified जो कि कि किसी भी act के दवारा किसी भी कानून के दवारा disqualified नहीं हो जैसे कई बार आपने देखा होगा कई लोग money laundering money laundering का मतलब होता है बेटा जो black money को white money में convert करना जो लोग गलत तरीके से खूब सारा पैसा कमाते हैं income tax देते हैं उनके पास कौन से money है black money है वो क्योंकि वो recorded money नहीं है अभी पकड़े जाते हैं तो उनके खिलाफ action लिए जाते हैं TBI हो या एक नाम सुनाओगा अपने ED enforcement direct rate black money के cases को ED जादा deal करती है यह government की agencies है तो inquiry investigation करती है इन्होंने inquiry investigation की court में अपने report दी और उसमें पाया गया कि इस बंदे के पास और black money है तो court उस पर restriction लगा देता है कि आप अगले 10 years तक कोई property purchase नहीं करोगी कोई serious debenture purchase नहीं करोगी यानि court ने उसको disqualified कर दिया वो person major है person sound mind का है even लिए उसमें तो ज़्यादा mind और है लेकिन court ने उसको disqualified कर दिया कि आप ये certain agreement नहीं कर सकते तो वो person भी क्या बन गया अब वो competent नहीं रहा उन particular agreement में एंटर होने के लिए तो ये rule आप याद रखो आपने section 10 study किया था कि agreement enforceable तभी होगा agreement enforceable तभी होगा जब उस agreement की parties competent हो ये तो section 10 ने बोला था अब competent कौन party होती है कौन नहीं होती तो ये section 11 बता रहा आपको तो आईए बेटा section 11 को study करते हैं आपने study material पे आना प्लीज तो अपनी heading है उपर आप उपरीदी heading देखेंगे तो कि capacity of parties यानि competence of parties to contract और section section 11 उसमें लिखा है कि every person is competent to contract हर person contract करने के लिए competent है who जो की who has attend the age of majority जिसने majority की age attend कर ली जो normally 18 year होती है who is of sound mind जो person sound mind का है and who is not disqualified from contracting by law to which he is subject और जिस person को law ने disqualified declare नहीं कर रहा है कि तीन कंडिशन जो पूरा कर देगा वो competent है और जो इन तीन पॉइंट में cover नहीं हो रहा वो incompetent competent person है तो contract कर सकता है और incompetent person है minor है unsound mind का है या disqualified person है उसके साथ ही दिया agreement करोगे तो agreement void होगा voidable नहीं बोल रहा void होगा void please देखो नीचे ध्यान से देखोगे न तो law relating to minor यानि minor के साथ ही दिया agreement करते हैं तो उसके लिए क्या कानून है वो यहाँ पर आपको बताए तो सबसे पहले एक rule है याद रख लेना और इस case का नाम भी याद रखना कि a contract made with or by a minor is void of in issue एक word लिखा होगा void of in issue अब in issue काम लोता है from the beginning from the starting यानि यह दि minor के साथ आप contract करते हो तो वो क्या होगा वो void होगा और void कहां से होगा from the beginning वो beginning से ही void होगा from the beginning चार्टिंग से ही वो agreement void हो और यह decision आया था इक case होगा था बहुत important case है 1903 यानि आज से क्रीब 117 साल पहले court का decision था और case का नाम था मोहरी बीबी वर्सीज धर्मोदास घोस इस case में court ने decision दिया था कि minor के साथ जो भी contract करोगे वो contract void है तो उसे ही void है उस contract को कभी भी valid नहीं किया गए minor के साथ जो contract करोगे वो contract क्या होगा void होगा second point है second point बहुत प्यारा point है बेटा आप समझ जाओगे जिसे कोई person है minor है वो उसकी age 70 year है जब उसने agreement किया तब उसकी age कितनी है 17 year एक साल के बाद वो major हो गया उसने agreement तो minority के दोरान किया था ना अब वो major होने के बाद बोल रहा है कि मैंने मेरे minority में जो जो agreement किये थे मैं उनको मानने को तयार हूँ यानि major होने के बाद वो अपनी minority के दोरान किये वो agreement को confirm कर रहा है ratify कर रहा है तो क्या वो agreement valid हो जाएंगे या रखना कभी नहीं जो agreement void through से void है उसको बाद में ratify ratify का मतलब होता बेटा confirmation आप उसको बाद में confirm नहीं कर सकते देखे ध्यान से second point को कि minor cannot ratify the agreement on attaining the majority ऐसा नहीं है कि आप minority में जो agreement किये हैं उस time तो void हैं वो लेकिन major होने के बाद उन्हीं agreement को आप confirm कर दो कि वह उस time मैं minor था इसलिए मेरे साथ जो agreement किये गए उस time void थे बट आप मैं major हो गया अरे अब मैं समझदार हो गया आप मैं ये confirm कर रहा हूं कि मैंने मेरी minority में जो agreement किये थे मैं उनको मानने को तयार हूं मैं उनको मेरी approval दे रहा हूं आप ऐसा नहीं कर सकते क्यों because the original agreement is void अभी निस्यू क्योंकि जो original agreement हुआ था आपके minority में वो void अभी निस्यू था जो agreement void है can never be ratified और एक बार जो agreement void declare हो गया बाद में उसको कभी भी ठीक नहीं कि नए agreement कर लो ना major होने के बाद नए agreement कर लो नए stamp paper पे कर लो आप पुराने वाले जो आपके agreement थे उनको continue नहीं कर सकते उनको आप confirm या revival नहीं तो सबसे पहला point तो जो case था मोहिरी बीबी versus धर्मोदास course उसमें यही था कि minor के साथ किया हूँ agreement void up in issue second point यह कि minor कभी भी अपने agreement जो minority के दोरान किये हैं उनको majority attain करने पर confirm नहीं अब एक चीज़ बताईए आप मुझे क्या minor partnership firm में partner बन सकता है वैसे आपको ध्यान होगा आपने 12th class में partnership accounts बढ़े होगी तो minimum दो partner होते हैं maximum कितने partner होगे इसकी कोई as such maximum कितने partner होगे उनकी कोई limit नहीं होती और अब company jack ने उस limit को बढ़ा करके पहले maximum की limit ज़्यादा थी बटाब उसको कम थी अब उसको 50 partner की limit कर रखी तो एक partnership firm में minimum पार्टनर सी फर्म में minimum दो partner होते हैं और maximum 50 partner होते हैं अब क्यूस्टन ही आता है जो आप सी क्यूस्टन पूछ रहा हूँ क्या minor partnership firm में partner बन सकता है क्या ठीक है क्या minor partnership firm में partner बन सकता है क्या देखो एक example आपके साथ share कर रहा हूँ जैसे ये एक anil नाम का बंदा है एक sunil नाम का बंदा है ये दोनों major है ठीक है ना और इनके एक partnership firm है AS enterprises एक partnership firm है इन दोनों की AS enterprises और ये दोनों इसमें partner ये दोनों major बनते हैं एक विनोध नाम का person है ठीक है इस नाम का person है विनोध नाम ठीक है आज मैं आपके लिए थोड़ा विनोद अलग धंग से लिख रहा हूँ ठीक है हसना मत नहीं तो घर वाले सोचेंगे क्या आप अके ले के ले क्या हंस रहे हो क्लास में होते तो हंसते तो कोई दिक्कत नहीं थी एक विनोद नाम का परसन है और इसकी एज है इक्स्टीन एर ठीक है ये विनोध की एज है इस्टीन एर क्या ये इस पार्टनर सी फर्म में पार्टनर बन सकता है क्या विनोध की एज कितनी है 16 एर क्या ये विनोध इसमें पार्टनर बन सकता है क्या तो बिलकुल आपने सही आंसर दिया भी दिवानसुने मुझे आंसर द बन सकता तो इसने capital contribute करे गए और इनका profit sharing ratio होगा जैसे मालो equal equal ratio है one is two one is two one ये इस फर्म में जो भी profit हुआ तो profit तीन पार्ट में divide होगा तीनों equal equal और भगवान ना करे बेटा लोस हो गया तो ज़रूड़ी थोड़ीना business में हमेशा profit हो लोस हो गया तो पस यहीं ध्यान से सुन पाइनर पाइनर बन सकता है यह उस पाइनर के जो ओल्ड़ी पार्टनर हुआ हो सभी पार्टनर राजी हो तो माइनर पाइनर बन सकता है अले फोर profit उनली फोर benefits कि यहीं पार्टनेशीव फर्म में लोस हुआ, माइनर लाइबल नहीं होगा, माइनर सिर्फ बैनिफिट्स के लिए पार्टनर बन सकता है, लाइबिलिटीज के लिए नहीं, लोसीज को शेर करने के लिए नहीं, क्या माइनर पार्टनर बन सकता है, बिल्कुल अब अपना थर्ड पॉइंट बहुत शांदार पॉइंट और आप लोगों ने पूरा जवाब मुझे दे दिया है, कि माइनर कैन बी बैनिफिशिरी, माइनर कैन टेक बैनिफिट आउट ओफ ए कॉन्ट्रेक्ट, माइनर कोई भ कभी नहीं, माइनर की कभी भी लाइबिलिटी नहीं होगी, आप सिंपल सा एक्जामपल देख लो, किसी ने माइनर को लोन दे दिया, कोई बंदे की एज 16 एर है और उसने लोन ले लिया, तो लोन डूरिंग माइनर्टी लिया है, अब कल यदि वह वापिस देने के बार यह तो मना कर सकता है, क्योंकि आपने उसको माइनर्टी के दोरां दिया था, माइनर की कभी लाइबिलिटी नहीं होती, क्याद रखना माइनर हमेशा, माइनर ने लोन दिया है किसी को, तो वापिस ले सकता है, लेकिन किसी ने माइनर को लोन दिया है, तो कोई माइनर से लोन मा मांगेगा तो मना कीड़ देगा तो हपकोर्ट में नहीं जा सकते क्यों कि अड्रों जा सब्सक्राइब VC इस बड़ी ध्यान से पढ़ना कि माइनर केंड बैंटता सबस्किट किसी भी कॉंट्रेक्ट मेनि यह माइनर को बैनिफिट तो यह बेनग को बनेटarios और यह हाँ पर Indian contract ने किसका favor किया है minor आगे लिखा भी है कि minor cannot become partner in a partnership firm generally minor किसी firm क्योंकि minor contract नहीं कर सकता तो partner हाँ से बनेगा लेकिन he may with the consent of all the partners तो he may be admitted as partner उसको partner की रूप में कि चलती हुई partnership firm में add कर सकते हैं तो the benefits of the partner only partnership के दोस्त के लिए नहीं है कि याद रखो minor कभी भी दोस्त या liability वाले contract नहीं लेगा minor सिर्फ profits या benefits share करने के लिए कोई agreement का या किसी partnership firm का हिस्षा बन सकता और next point है minor को कभी भी insolvent declare नहीं किया जाए माइनर cannot be adjusted यानि declared कभी भी minor को insolvent declare नहीं करेगा क्योंकि जब वो contract ही नहीं कर सकता तो उसके liability कहां से होता है जानते हो ना insolvent कौन होता है जिस person के liability ज्यादा हो जाएं और asset कम तो insolvent होता है कि दो लोगोंने joint में किसी से agreement किया है यानि दो jointly लोगोंने मिलकर कि किसी से agreement किया joint bank account होता है तो बिल्कुल तो minor का और adult एक minor है और एक adult दोनोंने मिलकर के किसी third person से contract किया हान अब उस contract में the benefit हो रहे है तो joint person दोनों share करेंगे और the loss हुआ तो minor नहीं करेगा जो adult person है यानि जिस case 18 years से वो सिरफ वो उन losses को बीर करेगा last paragraph बेटा ध्यान से पढ़ना कि where a minor and an adult person यानि the minor or adult person enters into agreement किसी agreement में एंटर होते हैं with another person किसी third person के साथ तो minor is not liable और contract यान फोर्स करना हुआ तो शिरफ उस major person के एगेंस्ट में ही इन सभी points को steady करके आप इस conclusion पर पहुंच रहे है minor कोई भी contract होगा minor major होने के बाद भी अपनी minority के दोरान किये हुए एगरीमेंट्स को ratify नहीं कर सकता है ratify नहीं हाँ minor किसी भी partnership firm partner admit हो सकता है जिए उस partnership firm के जो already partners हैं पहले से उस सभी partners majority नहीं all the partners से दी consent दे दें तो minor उस partnership firm में benefit share करने के लिए profit share करने के लिए partner admit हो सकता है minor कभी भी liability यानि loss or liability के लिए minor कभी भी partner नहीं बन सकता है माइनर कभी insolvent भी declare जहां तक के provision समझ में आ गए यहां तक के topic minor और माइनर से related provision समझ में आ गए पेटा reply दो प्लीज आए वेटिंग फॉर रिप्लाइज यहां तक के provision समझ में आ गए चलो ठीक है thank you thank you very much अब अपना next topic करते हैं अब आता है unsound अब तो minor का section कौन सा था यह सबसे पहले तो यह अपन section 11 में पढ़ रहे थे कि person ने majority attend की अब अपना second point आता है कि वो unsound mind का नहीं होना चाहिए बिल्कुल देखो next अपना जो topic है वो यही है कि unsound mind का नहीं होना चाहिए agreement करने वाले जो parties हैं वो unsound mind की नहीं है और बेटा बताओ आप क्या पता चलेगा कि कौन unsound mind का है या कौन sound mind का है एक ही test है कि जो person contract करते time contract की terms and conditions को judge कर सकता है analysis कर सकता है अपने लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है यह फैसला कर सकता है तो वो person sound mind का हो और जिसमें इतनी capability नहीं होती तो वो बंदा unsound mind का हो तो आना इस topic पर कि agreement करने के लिए जो person है वो unsound mind का नहीं होना चाहिए तो person of unsound mind section 12 में लिखा है कि यह person is said to be of sound mind for the purpose of making of a contract यानि कि एक person को sound mind का तभी कहेंगे कब कहेंगे if at the time when he makes it यह यह दिए agreement करते time वो person is capable of understanding it वो person उस contract को समझने के capable है and of forming a rational judgment और वो person इतना capable है rational कामत्र होता है सोच समझ करके और judgment यानि फैसला लेना कि वो person इतना capable है कि वो एक सोच समझ करके prudent यानि समझदारी से decision ले सकता है as to its effect इस contract का क्या effect होगा upon his interest उसके हितों पर यानि येदी कोई person आपने interest को protect कर सकता है ये समझ सकता है ये judgment कर सकता है कि मैं जो contract करने जा रहा हूँ इस contract का मेरे interest पर यानि मेरे जो particular part पर इसका क्या positive negative effect होगा येदी कोई person इतना समझदार है और sound mind के person के साथ आप agreement कर सकते है और येदी person इतना समझने के काबिल नहीं है तो फिर फिर वो person unsound mind का है और लाइन लिखिए कि contract by any person who is not of sound mind तो sound mind का नहीं है उसके साथ येदी contract करोगे तो contract क्या होगा contract void और next point भोत आसान है कि अब दो लाइन पेटा पड़े ध्यान से देखना एक ऐसा बंदा जो देखो लिखा एक person who is usually of unsound mind एक ऐसा person जो लगबक unsound mind का ही रहता है पागल ही ये हो लेकिन कभी कभी ठीक हो जाता है यानि दिन में मुश्किल से एक दो घंदे वो ठीक रहता है वाकि पूरे दिन वो पागलों जैसी अरकत करता है यानि या person who is usually of unsound mind इन्हीं कोई ऐसा person जो एक अफते पागल रहता है पूरे वीक पागल है पस एक दिन के लिए आधे दिन के लिए ठीक हो जाता है और फिर पागल हो जाता है तो ऐसा person दो usually unsound mind का है लेकिन occasionally कभी-कभी उसमें सही network आ जाता है और वो सही हो जाता है तो ऐसा person may make a contract तो ऐसा person में contract कर सकता कब when he is of sound mind तो जिस वो एक दिन या आदे दिन सही हुआ न उस duration में agreement कर सका है अब यह बड़ा debate वाला point रहेगा कि उसने agreement किया तब ठीक था यह कौन सर्टिफाई करें थीक है न बट लो ने तो देखा अपना provision बना दिया आगे फिर court में जगडते रहो वह अलग बात है तो रूल याद रखो कि यह person जो usually unsound mind का है बट occasionally कभी-कभी वह ठीक हो जाता है तो वह person उस वक्त contract कर सकता है जब ठीक हो जाता है और next line इसी की reverse है कि एक ऐसा person who is usually of sound mind एक ऐसा person तो ज्यादातर ठीक रहते हैं कभी-कभी एक तो दिन पागल हो जाता बाकि लग-बग वह ठीक रहता है तो वह person but occasionally of unsound mind तो वह person भी agreement कर सकता है जब वह sound mind की situation तो दोनों point को पढ़ करके आप एक ही conclusion पर आते हो कि person जब sound mind की status में है contract कर सकता है और जब वह unsound mind की status में है contract नहीं कर सकता है क्योंकि unsound mind की status में रहकर कि लिए agreement करेगा वह agreement अपना अपने उपर लिए agreement क्या होगा क्योंकि unsound mind के person के साथ यदि contract करोगे तो वह contract void होता है contract valid नहीं यह आपको यहाँ पर कौन से section ने बताया section 12 ने बताया यहाँ तक आपको कोई topic समझ में आया हो तो बताओ minor और unsound mind के person से related कोई topic समझ में आया अरे समझ में आया क्या वहान बोली नहीं रहे अरे जवाब दो ठीक है ठीक है समझ में आ गया ओके थेंक्यू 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 आ गया अब कुछ और परसन है देखो मैं आपको तीन चीज बताई थी ना minor is not competent unsound mind का person is not competent और कुछ other disqualified person कुछ और ऐसे लोग हैं जिनको contract करने के लिए disqualified declare कर रख है आप बोलोगे स्रुवो महान आत्मा है कौन-कौन है क्वाना अपने नोट्स पर यह कौन होता है कि का मतलब होता है foreigner ऐसा परसन जो किसी दूसरी country का रेजिडेंट हो तो person of other country और enemy क्यों बोला है क्योंकि उस country के साथ अपनी रिष्टे अच्छे नहीं है आप जैसे और भगवान नहीं करें यदि भारत और पाकिस्तान के बीच में यूद स्टार्ट हो जाए कि या भारत और चाहिना के बीच में को यूद स्टार्ट हो जाए कि तो आप दोनों country के friendly relation खतम तो अब चीन और भारत के लोग agreement नहीं कर सकते या पाकिस्तान या भारत के लोग agreement नहीं कर सकते दूरिंग वोर क्योंकि जब तक यूद रहता है तब तक उस country के resident जो आपके opposite country उस country के resident आपके friend नहीं हो सकते तो alien enemy जो होते हैं यानि person of other country resident of other country जिसके साथ अपने इंडिया के अभी enemy relations नहीं कोई war चल रहा तो उस duration में आप उस person से agreement करोगे तो वोईड हो तो alien enemy के साथ यदि contract करते हैं तो वोईड होता है पेटा एक स्थब्द लिख रहा हूं ध्यान से देखना या आग्या आपको question भी मिल सकते हैं इसके alien friend के साथ देखो alien enemy के साथ contract करोगे तो तो वोईड होगा इसके साथ agreement क्या तो कैसा हुआ वोईड और alien friend के साथ agreement करोगे तो alien friend का मतलब ऐसा person जो किसी other country का है लेकिन उस country से अपने कोई enemy relation नहीं है enemy relations नहीं है प्रेच्छे रिष्टे उसके साथ उसके साथ agreement करोगे तो यह वैलिड होगा foreigner के साथ agreement होते ही न आपन इंपोर्ट एक्सपोर्ट नहीं करते गया तो alien friend के साथ agreement तो वैलिड है और alien enemy के साथ agreement वोईड है ठीक है ध्यान रखना इसकी क्यूस्टन मिल सकते हैं आप अब्जेक्टिवम तो क्यूस्टन को ध्यान से पढ़ना एलन enemy पूचा है तो तो एग्रिमंट वोईड होगा और एलन फ्रेंड बोला है तो तो वेलेड होगा ठीक है दूसरे जितने भी फोरेंग अंबेश्टर से अब आपको ध्यान होगा जैसे अपने यहां पर भी और अपनी अपने भी तुछ आपन राजदूत बोलते हैं अलग अलग कंट्रीज के रिपर्जेंटेटिव इंडिया म टेटेटिव में रहा होता है तो जापन अबी होगा चाहिना का भी होगा पकिस्तान का भी होगा इत्ने अबी कंट्रीज हैं जिन के साथ अपने ट्रेडिंग रिलेश्ट材ं है जो भी इंटरनेशन अपने मेंत्रें रखते हैं तो उन country's के अपने यहां पर foreign ambassador होती है और वहां पर जो persons of foreign ambassadors होते हैं उन person के साथ आप को उन्टर रिस्टिक्शन से next act convicts अब बोलो इसने convicts कौन होता है ऐसा person जिसने कोई अपराद किया हो जिसने कोई murder किया कोई भी crime किया और जिसकी उसको सजा मिल चुकी है जेल में है वो दिफागे मैंने meaning भी लिखा है कि है person undergoing any imprisonment imprisonment यानि जिसको जेल हो रखी है पर अभी वो जेल में है दो साल पांच स साल दस साल या lifetime जो भी जब तक वो जेल में है नेक्स्ट है बेटा जो person insolvent declare हो गया तो insolvent declare होने के बाद उस person के सारी assets कंट्रोल करने के लिए liability को pay करने के लिए court एक बंदा point करता है इसको receiver बोलते manager होता है वो इस insolvent का उसका काम इस insolvent person के assets को sale करना और इसके liability को pay करता है जो इसके assets sale हो रही ही जिसके liability को pay किया जा रहा है उस duration में वो person agreement नहीं लाफ्क तो खेर आप समझ जाओगे drunken ऐसा person जिसने food drink कर रखी है या intoxicated जो drugs का save on करता है जो लोग drugs लेते है रेगुलरली तो उनका वैसे भी sound mind खतम हो जाता है वो वैसे भी sound mind की category में आ जाए तो उसका sound mind status वो खतम हो जाता है तो उस person के साथ क्या agreement उसको समझ ही नहीं होती है उसको खुद की समझ नहीं होती ह क्यों कहां है उसको भूख लगी है नहीं लगी कहां पड़ा है अच्छा है बुरा तो यहीं समझ पाया हो क्या contract है तो जो drunken person है या जो intoxicated person है जिन्होंने खूब सारी drugs ले रखी उन person के साथ वैसे भी यह लोग sound mind के होते हैं तो इनके साथ आप agreement करोगे तो generally void हो यह तो माइनर नहीं हो और sound mind का नहीं हो और disqualified नहीं हो तो competent है तो competent person के साथ यह agreement करोगे तो valid है और incompetent person के साथ agreement करोगे वो void तो नहीं है तो यह अपना basic element था एक point हो रहा था आपको ध्यान होगा वैसे थोड़ा वो पहले पढ़ चुके हैं कि जो भी person agreement करें जो भी person agreement करें तो parties to the agreement जो हैं उनकी consent free होनी चाहिए यह agreement करने वाली parties पर किसी भी टाइप का burden नहीं हो दबाव नहीं हो कि agreement करने वाली parties ने अपनी मर्जी से अपनी इच्छा से agreement किया हो उन पर किसी भी टाइप का दबाव नहीं होना चाहिए किसी भी टाइप का pressure नहीं होना चाहिए यह आप किसी को ड्रा धंका करके किसी प्रेसर में ले करके उससे उसकी consent लेते हो उसकी सहमती लेते हो तो consent तो है वह उसने साइन तो कर दिया होंगी कि ठीक है वहीमा आपके साथ है agreement कर रहा हूं बट क्या यह consent free है नहीं है और इदी consent free नहीं है तो agreement valid नहीं है वेलिड नहीं होगा फिर agreement इदी consent free नहीं तो agreement वेलिड नहीं है agreement कैसा होगा वोईडेबल ना वोईड भी नहीं वोईडेबल वोईडेबल एगरिमन्ट एक की कारण से तो बनता है यह दी पार्टिस की consent free नहीं तो वोईडेबल होगा तो आज अपनी फ्री कंसंट कब कहते हैं किस चीज को फ्री कंसंट करें इसके regarding पढ़ेंगे तो सबसे पहले section 13 को study करते है section 13 ने लिखा है कि two or more persons are said to consent कि दो या दो से ज़्यादा लोग सहमेत हैं यह तभी कहेंगे है when they agree upon the same thing in the same sense कि यह दिए वो किसी पर्टिकुलर चीज को सेम सेंस में और सेम थिंग को अग्री करते हैं याणि अनीन ने बोला कि भई मैं मेरा माकान सेल करना चाता हूं 80 लेग मिं पर सेंग है एक तरह से से और सुनी ने बोला कि हाँ भे ठीक है मां आपका में मकान इतने में पर्चिट है तो same सेंस में और से अगृरें और same से हो तो यह मान लेना कि उन पार्टी की कंसेंट प्री है यह जो वर्ड है ना बेटा सेम ठींग और सेम सेंस को बता देता हूं एम ठींग सेम सेंस इसका एक लेटिन वरब है और वो है कंसेंसस consensus add item item भी बोल देते यह बार क्यों से ना सकता है consensus add item जैसे अभी एक word आये था ना void up in issue अब in issue यह क्या latin verb हैंगे अब in issue है ना यह latin verb है यह general English नहीं है यह latin English है लो में कई बार ऐसे word मिलेंगे तो इसका मतलब तो मैंने क्या बताया था from the starting और इसका मतलब क्या है consensus यानि consent in the same sense add item for same thing यानि same thing in the same sense यह लिए है तो यह माल देना कि consent कौन सी है consent free बेटा इसका question आ सकता है कि consensus add item का meaning क्या है और निचे चार option मिल जाएंगे कि consent in the same sense और दा same thing या different sense same thing इस type से आपको चार option मिल जाएंगे तो आपको ध्यान रखना है कि यह दी किसी contract में दोनों parties की same sense में और same thing के लिए consent हो तो consent क्या कहलाएगी free consent और आगी लिखा भी है यह section 14 के coding यदि section 14 को steady करें तो consent is said to be free कि consent free ही होती है when it is not caused by यदि consent इन पांच रास्नों से नहीं होनी जाएगे यह five way है इन five ways के अलावा यदि consent है तो free है और यदि consent is obtained by these means तो फिर वो consent free नहीं है जान से देखना कि consent is said to be free section 14 को steady कर रहे है कि consent is said to be free when it is not caused by coercion की को ड्राना धमकाना यदि आप किसी को ड्रा धमका करके यदि उसकी consent ले रहे हो तो वो consent free नहीं है फिर फिर वो consent free नहीं है undue influence किसी पर moral pressure बना करके fraud करके या facts को misrepresent करके या by mistake इन पांचों point को अब आपन नीचे पढ़ेंगे कि अच्छी चीज यह है कि आप इन यह जो five points है ना coercion, undue influence fraud, misrepresentation और mistake इन सभी को अपन नीचे इक एक एक करके इनको स्टेडी करेंगे सबसे पहले श्रीगनेस करते हैं coercion से किसरे coercion क्या होता देखो coercion का मतलब होता है आप किसी को धंकी देते हो कि या तुम आप मेरे साथ ही agreement कर लो जैसे मानलो किसी के पास बहुत अच्छी गाड़ी है जैसे एक कोई अनील नाम का परसन है इसके पास एक बहुत अच्छा मकान है ये एक अनील नाम का परसन है अनील का सुनील की नजर है सुनील चाहता है कि या ये मकान मुझे मिल जाए किस मकान की करीब किमत है तू करोड रुपी जाए दो करोड रुपी की किमत है इस मकान की लेकिन सुनील ने अनील पर प्रेसर बनाया कि या तो ये मकान तू मुझे 30 लैक में सेल करने का अग्रीमेंट कर ले कि हां मैं अनील मेरा यह मकान 30 लाक रुपे में सुनील को बेचना चाहता हूं तो साइन कर दे और मैं offer को accept कर दे दो क्रोड रुपे का मकान 30 लाक में सुनिल ने संदोन को बोला कि या तो यह मकान मुझे 30 लाक्ष्य में शेल कर दे ने तो मह देखिया तो तुझे कैसी फैमली मेंबर को या किसी प्रोपरिती को में नुक्सान पहुंचा तो यह दो आब तो आपर सुनिल क्या कर रहा है शुनिल अनील को 380 निंग मीनस बेटा धमकी देना या कोई ऐसा एक्ट कर रहा है जैसे सुनिल नहीं इस अनील की किसी फैमिली मेंबर को किडनेप कर लिया या इसकी और को इवेलवियबल प्रोपर्टी को फॉरफीट कर लिया और यह बाहूबली है नहीं छोड़ रहा है तो बेचरा अनील तर्की मारे और ठीक अपनी कंसेंट दे देता है ठीक है भाई मैं मेरा दो कुरूर का मकान और तीच लाख में बीजने को तो क्योंकि इंडि अधिक्युएट और एडिक्युएट की तो बात नहीं करता है यहाँ पर आनील कंसेंट तो दी लेकिन क्या वो चणत फ्री है नहीं तो यहां सुनील कंसेंट्ट ओब्टेन की प्राप्त की और कैसे प्राप्त की खथे क copperr केkol या और ऐसा एक प्र पर में और यह वो यह की Indian Penal Code ये सब Indian Penal Code में prohibited हैं और आप वैसा ही कुछ कर रहे हो या कुछ करने की धमकी दे रहे हो जो कि Indian Penal Code में prohibited है तो इट मिंस आप अगले परसंद की consent तो ले रहे हो लेकिन consent कैसे ले रहे हो by way of coercion तो इसकी theory पढ़ते हैं पेटा चिहान देना प्लीजूरी पे, कि coercion is the committing या treating to commit, एप याप कोई ऐसा एक्ट कमिट कर रहे हो, या कमिट करने की आप धम्की दे रहे हो, वख या तो आपने उसके किसी family member को kidnapping कर लिया है, और कौन से act? Forbidden, forbidden यानि prohibited, बेटा forbidden का मतलब क्या होता है? forbidden का meaning होता prohibited forbidden means prohibited आप कोई ऐसा act perform कर रहे हो या perform करने की धंकी दे रहे हो जो की prohibited है by the Indian Penal Code IPC के दुआरा या फिर और कोई ऐसा unlawful detaining detain का मतलब होता है किसी को आपने कबजे में ले लेना और आप गलत तरीके से उसको detain कर रहे हो या फिर detain करने की धंकी दे रहे हो उसकी किसी भी प्रोपर्टी को to the prejudice prejudice यानि harmful prejudice का मतलब होता है harmful harmful of any person whatever या आप या तो कोई ऐसा act जिसे की कोई मारपीट करना, मर्डर करना इसकी धंकी दे रहे हो या उसकी किसी family member को आपने मारपीट कर दिया है और ये दिवो मकान सेल नहीं करेगा तो और भी करोगी ये धंकी दे रहे हो या फिर आप unlawful detain कर रहे हो detain करने का मतलब होता है अपने कबजे में रखना और किसको उस person की किसी प्रोपर्टी को और वो इस तरह से कर रहे हो ताकि उस person के इनको नुकसान हो to the prejudice of any person उस person को नुकसान हो और ये सब क्यों कर रहे हो आप सब सिस्यांदर लाइन कि with the intention of causing any person to entry into contract और ये सब करने का आपका इरादा क्या है कि वो person जिसके साथ आप ऐसा कर रहे हो जिसको आप ये threatening कर रहे हो जिसको आप ड्रा धंका रहे हो वो आपके साथ agreement करने की से इस intention के साथ ही दि आप कोई act perform कर रहे हो कोई crime perform कर रहे हो या crime perform करने की धंकी दे रहे हो तो इस आप coercion को अपलाई कर रहे हो consent तो ले रहे हो दाफ एसब करके लेकिन वो कंसेंट फ्री नहीं है तो कंसेंट है वो मना नहीं कर लेकिन वो कंसेंट फ्री कंसेंट नहीं है और केस वा था बहुत प्यारा केस था यह यह आमीराजू वर्षीज से सम्मा 1918 लगबग 100 साल पहले मान लुए करने की धंकी देता कई बार घर में होता है ना कई लोग अपनी बात मनवाने के लिए बार बार में ऐसे बोलते हैं या तो आप मुझे मेरे लिए चीज कर दो नहीं तुम्हें सुसाइड करना कि यह वाले डरके मारे क्या करें कई बार नहीं पसंद होते वे भी अपनी सहमती देनी पड़ती है यहां पर भी कैसी थी यहां लिखा है कि यह परसं ए थ्री एट ओफ कमिटिंग शूसाइड एक परसंथा जो अपनी वाइफ और अपने बच्चे को देखो कितना समझदा रह वाइफ की कबजे में है उसके बच्चे उसको इधान नहीं दे रहे उसने अपनी वाइफ और बच्चे को धंकी दी कि कोई प्रोपर्टी है जो उसके आप लीज डीड यानि वो प्रोपर्टी यह आप उसेस्बंट को ट्रांस्पर नहीं करोगे तो फिर वो सुसाइड कर आप उसके वाइफ और बच्चे ने उससुसाइड की धंकी को मत देने जर रखते उस लीज डीड पे साइन कर दी यहां जो कंसंट है फ्री नहीं है यह उसके वाइफ और उसके बच्चे को जो कंसंट देनी पड़ रही हो फ्री नहीं है तो सुसाइड करने की धंकी देना है कि ये बी कोई शन इखाव ड्रा रहें रहें हो इसंतो मिड़र करने से क। ले रहा अब ड्रा करके पंपूटे फरी नहीं कि कंसंट भी फ्री इस ड की डैफ़िनिसंस के मैं नहीं आई है और येधि consentуб फृ नहीं है तो agreement will aid नहीं होगा आपको ध्यानिया ना जहाँ पर consent free नहीं होती तो वहांपर agreement will aid नहीं होता agreement valid तभी होगा जब consent free होती है और यहां पर to consent free नहीं हो जीकोag कोईरिसट का तरूँ agreement करो गे तो agreement क्या कहलाएगा ध्यान देना बेटा कि contract induced by coercion is voidable, यह voidable है, यह void नहीं है, voidable है, अब आप बताओ किसके option पर, जैसे उपर वाला example था, तो यहाँ पर किसकी consent, coercion के थुरू ली थी, तो wife और son की, तो wife और son चाहें तो इस agreement को void declare करवा सकते हैं, एक बार तो साइन कर दें, लेकिन बाद में court में चले जाएं, हमने साइन कियें इस agreement को, बट उस वक्त हमें ड्राय जंकाए गया, इसलिए हमने साइन किये, तो फिर court को यह बात सच मिलती है, तो court उसको void declare कर देगा, नहीं तो valid तो है यह, इसलिए लिखा है कि contract induced by the coercion is voidable at the option of the party whose consent was also obtained, आप जैसे यहाँ पर सुनील ने, अनिल को ड्राध हमका करके, उसका दो क्रोड रुपे का मकान तीस लाख में लिया, तो कल यह दिए अनिल में हिम्मत आ जाए, और court में चला जाए, कि जजज साब माना कि मैंने मेरे मकान निल को तीस लाख रुपे में शेयल करने का agreement किया है, लिकने उस वक्त इसने मेरे बच्चे को hidden app कर रहा है तो या इसने यह मुझे धंकी दी हुई थी, वोईडेबल कॉंट्रेक्ट वो होते हैं जो वोईड डिकलेर हो सकते हैं, वोईड है नहीं बट वोईड डिकलेर हो सकते हैं तो सेक्शन 19 को आपने आज यहां स्टेडी किया, आगे की जो अपने क्लास हैं वो फिर नेक्स्ट क्लास में cover करें,